नमस्कार, गुड मॉर्निंग आप सभी को। आप जिस स्टेट से इस video को देख रहे हैं या अगर टू बी स्पेसिफिक मैं कहूँ, आप जिस डिस्ट्रिक्ट से इस video को देख रहे हैं, नीचे कमेंट करके अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम ज़रूर बताएँ, ताकि जब भी आपके डिस्ट्रिक्ट से recruitment आए, चाहे वो कस्तूरबा गांधी की हो या फिर केंद्रीय विद्यालय संगठन की हो या आर्मी पब्लिक स्कूल की वैकेंसी की बात हो या फिर EKLAVYA MODEL RESIDENTIAL SCHOOL जो आपके लोकेलिटी में पड़ेगा उसकी बात की जाए, तो मैं उस पर एक डेडिकेटेड video आपके लिए बना सकूँ। तो नीचे कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलिए मैं आपको वन बाय वन सारी जानकारी दूंगा EKLAVYA MODEL RESIDENTIAL SCHOOL के बारे में। सबसे पहले मैं बता दूं एज लिमिट के बारे में, ये क्राइटेरिया वगैरह आप देख लो, अगर आप इसमें फिट बैठते हो तो ही पूरी video देखें, अदरवाइज आप इसे ड्रॉप कर सकते हैं, केवल video को लाइक करके वापस आपको जाना होगा। सबसे पहले देखिए आपकी एज जो है 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 38 यानी कि 38 ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और कुछ चीज़ों को अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो अपर एज लिमिट जो है वो एस सी, एस टी और ओबीसी कैटेगरी को दे दिया जाएगा। समझ रहे हो आप मेरी बात को? यानी कि अगर ओबीसी की बात की जाए तो आपको 3 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो 5 साल का, और पीडब्ल्यू डी यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड अगर आप हो तो आपको 10 साल की एज रिलैक्सेशन मिलती है। विडो और डाइवोर्सी महिलाओं को भी जो है एज रिलैक्सेशन में थोड़ी छूट दी जाती है। टीचर इन इंचार्ज बनने के लिए देखिए क्या चाहिए होगा यहाँ पे। टीचर इन इंचार्ज बनने के लिए आपके पास पीजी की डिग्री होनी चाहिए, यानी कि मास्टर्स होना चाहिए। साथ में अगर आपने English, Nepali, mathematics, history, geography, political science, economics, physics, chemistry, bio से ग्रेजुएशन किया है, आप एलिजिबल हो जाते हो। यानी कि इतने सारे सब्जेक्ट यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं। डिजायरेबल के लिए देखिए क्या है, टीचिंग और एजुकेशन से अगर आपने यानी कि एम एड बी एड कर रखा है, एम एड तो चाहिए ही होगा, बी एड कर रखा है तो आपके लिए ये सहूलियत होगी पोस्ट के लिए। अगर आप टीचिंग इंग्लिश में कर पाते हो प्लस पॉइंट आपके लिए हो जाएगा। बात करते हैं असिस्टेंट टीचर की, तो देखिए असिस्टेंट टीचर के लिए जो है ऑनर्स की डिग्री होनी चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, साथ में बीएड की डिग्री होनी ज़रूरी है, और इंग्लिश में आप अगर अपने सब्जेक्ट को पढ़ा सकते हो तो आपका काम चल जाएगा। कंप्यूटर टीचर की अगर बात करें तो बैचलर्स ऑफ कंप्यूटर होना चाहिए या इक्विवेलेंट बीसीए वगैरह, एमसीए वगैरह जो होता है, एमटेक बीटेक, उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। सुपरिटेंडेंट ऑफ बॉयज़ हॉस्टल या मैट्रॉन ऑफ हॉस्टल फीमेल और क्लर्क, तीनों के लिए जो है ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। अगर आपके पास ये है तो आप अप्लाई कर सकते हो। नॉलेज कंप्यूटर की होनी चाहिए, याद रखिएगा। इस डिजायरेबल पोस्ट के लिए जिन्होंने अकाउंट्स की नॉलेज ले रखी है उनको ये तरजीह देंगे। अब देखिए मैं आपको सब्जेक्ट की जानकारी दे देता हूँ, किस किस सब्जेक्ट की पोस्ट आई हुई है, यहाँ से आप देख लीजिए।
टीचर इन इंचार्ज की रिक्रूटमेंट है, assistant teacher English, assistant teacher Nepali, assistant teacher mathematics, assistant teacher history, assistant teacher science की रिक्रूटमेंट है। इसी तरह से आगे बढ़ोगे तो आपको मिलेगा assistant teacher geography, science, computer की रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिल जाएगी। आगे देखिए कुछ और पोस्ट है, क्योंकि हर किसी के लिए जो है ना अलग इंडिविजुअल के लिए अलग अलग जॉब की रिक्वायरमेंट होती है, तो मैं सारे पोस्ट आपको दिखा देता हूँ। Superintendent of hostel, matron of hostel, female के लिए, लड़कियों के लिए अलग से मेट्रॉन चाहिए होगा, लड़कों के लिए सुपरिटेंडेंट चाहिए होगा। क्लर्क की रिक्रूटमेंट है, प्यून की भी रिक्रूटमेंट है, कुक की रिक्रूटमेंट है, हेल्पर की रिक्रूटमेंट है, टॉयलेट क्लीनर की रिक्रूटमेंट है, नाइट गार्ड की रिक्रूटमेंट है। तो ये आप यहाँ से देख सकते हो। अब ये वैकेंसी आई कहाँ से और आखिरी डेट इसकी क्या है और, और कुछ कंडीशन जो है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसकी शुरुआत जो है बारह चार से हो चुकी है, आखिरी डेट छब्बीस चार को है, यानी कि छब्बीस अप्रैल तक आप इसे अप्लाई कर सकते हो। ये ऑनलाइन फॉर्म भी भरना होगा आपको, मैं वो भी बता देता हूँ, और ऑफलाइन दोनों भरना। देखिए ये एप्लीकेशन फॉर्म है जिसे भरकर देखिए यहाँ से आप देख पाओगे, यहाँ पे इन्होंने जो है एड्रेस भी दे रखा होगा नीचे, देखो ये आपको भरकर भेज देना है। वन मोर थिंग, जो लिस्ट फोटोग्राफ जिसकी फोटोकॉपी चाहिए होगी, डेट ऑफ बर्थ यानी कि टेंथ की मार्कशीट दे दोगे, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं है। जो आपने ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, इंटरमीडिएट और टेंथ की सर्टिफिकेट मार्कशीट आपको अटैच कर देनी है, बी एड एम एड की कर देनी है। इसके अलावा अगर आपने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है या कर रखा है, कहीं से पढ़ाया है, वो भी आपको अटैच करनी है। आइडेंटिटी प्रूफ में देखिए Aadhaar card, voter card, driving licence को आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब देखिए एप्लीकेशन जो है ईमेल के माध्यम से आप तीन बजे तक भेज सकते हो। कैसे? EMRS, देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी आपको दिख रही होगी, E M R S K A L I M P O N G at the rate Gmail dot com पे आपको सारे जो डॉक्यूमेंट हैं, अटेस्टेड फोटो कॉपीज़ है, ये आपको सेंड कर देना है, काम आपका बन जाएगा। याद रखिएगा ये सारे फोटो कॉपीज़ और डॉक्यूमेंट आपको ईमेल आईडी में भेज देना है, यानी कि कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको ये फोटोकॉपी निकलवा लेनी है। ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया गया है और नीचे कमेंट सेक्शन में भी मैं दे दूंगा, कोशिश करूंगा कि मैं ये दे दूं। अब ये रिक्रूटमेंट आई कहाँ से है, तो ये गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल से रिक्रूटमेंट आई है, यानी कि कालिम्पोंग जो है वेस्ट बंगाल में है। तो अगर आप यहाँ से बिलोंग करते हो तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल पाते हो अपने आप को, तो अप्लाई ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, हो सकता है कि उन्हें इस जॉब की ज़रूरत हो। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.